नमस्कार दोस्तों, मैं सुप्रिया एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ Digital Gurukul चैनल पर। चलिए दोस्तों, देर न करते हुए आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। आज का सेशन है हम लोग का SSC CGL 2024। हमारे ये SSC CGL का नया सेशन है जिसमें SSC CGL के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन और इम्पोर्टेंट टॉपिक को कवर करवाया जाएगा वीडियो के थ्रू। SSC CGL का फॉर्म फिलअप का जो डेट था, स्टार्ट हुआ था फॉर्म फिलअप, वो था 24 जून 2024 से शुरू हुआ था और जो एंड था वो था 27 जुलाई 2024। इसमें जो मैक्सिमम एज है वो 18 साल था और जो मिनिमम और लिमिटेड एज है वो है 27 से लेके 32 साल तक। इसमें काफी सारे पोस्ट अवेलेबल है और टोटल वैकेंसी इसकी है 17,727। चलिए दोस्तों, देर न करते हुए आज के नए सेशन की शुरुआत करते हैं कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन के साथ, और उन क्वेश्चन, वो क्वेश्चन एक महत्वपूर्ण युद्ध के टॉपिक से है। तो हमारा आज का पहला क्वेश्चन है दोस्तों। पहला क्वेश्चन शुरू करने से पहले आपको एक चीज बता देते हैं कि हर क्वेश्चन में आपको 3 सेकंड का टाइम मिलेगा, उसमें आपको अपना आंसर देना है। चलिए आज का आपका पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, पानीपत की तीसरी लड़ाई में मराठों को किसने हराया था? ऑप्शन है आपका A Nadir Shah, B Ahmad Shah, C Mohammad Shah या डी बाबर। तो आपका आंसर बताइए। बी अहमद शाह। ये लड़ाई कौन से सन में लड़ी गई थी? ये लड़ाई 14 जनवरी उन्नीस सत्रह सौ इकसठ में लड़ी गई थी। और ये किस राज्य में लड़ाया गया था? लड़ाई हुआ था ये कौन से राज्य में? हरियाणा राज्य में। और हरियाणा राज्य का जो जिला है वो है पानीपत, यानी पानीपत कौन से राज्य में स्थित है? हरियाणा में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नादिर शाह ने किस मुगल शासक को हराया था? ऑप्शन है आपका A Mohammad Shah, B Farrukh Siyar, C Bahadur Shah, D Akbar Shah. इसका सही आंसर है ए मोहम्मद शाह। ये युद्ध जो हुआ था सन उन्नीस, सन सत्रह सौ उनचालीस में हुआ था और ये भी हरियाणा राज्य के जिले करनाल में हुआ था। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्लासी का युद्ध किसके बीच में लड़ा गया था? ऑप्शन है आपका नवाब सिराजुद्दौला, और ब्रिटिश सेना, या बी श्री राजू दोला और अंग्रेज़ी सेना, या सी मीरा ज़फ़र और ब्रिटिश, या डी मराठा सेना और ब्रिटिश सेना। तो इसका सही आंसर है आपका बी श्री राजू दोला और अंग्रेज़ी सेना। और ये युद्ध कौन से सन में हुआ था? ये युद्ध हुआ था तेईस जून सत्रह सौ संतावन में। और ये कौन से राज्य में हुआ था? ये बंगाल राज्य में हुआ था, जिसका जिला है पलासी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। सांबर युद्ध में बारसल्य की लड़ाई के बाद कौन सी संधि पर हस्ताक्षर किया गया था? ऑप्शन है आपका ए, इलाहाबाद की संधि, बी, बक्सर की संधि, सी, बंगाल की संधि, डी, बनारस की संधि। इसका सही आंसर है ए, इलाहाबाद की संधि। इलाहाबाद की संधि सन सत्रह सौ पैंसठ में बक्सर की लड़ाई के बाद हस्तक्षेप हुई थी। याद रखिएगा, ये छोटे छोटे पॉइंट से भी क्वेश्चन कवर हो जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बक्सर का युद्ध किस वर्ष हुआ था? ए 1742, बी 1764, सी 1804 या डी 1821। तो हमारा सही आंसर है बी सत्रह सौ चौसठ। ये बक्सर जो है वो बिहार में स्थित है और ये लड़ाई जो है 22 अक्टूबर सत्रह में हुआ था। अगला क्वेश्चन है, बारह में करनाल के युद्ध में मुगल सेना को किसने हराया था? ऑप्शन है आपका ए नादिर शाह ने, बी निजाम खान ने, या सी एडम बिकम स्टेट, या डी बाजीराव ने। इसका सही आंसर है डी बाजीराव। यह युद्ध स्पष्ट हस्तक्षेपकरण नहीं है क्योंकि वर्ष बारह की किसी भी परिषद मुगल मराठा संघर्ष में मेल नहीं खाता। ठीक है, ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। ब्रह्मपुत्र नदी की संधि किस युद्ध के बाद हुई थी? ऑप्शन है आपका ए प्रथम अंग्लो मैसूर युद्ध, द्वितीय अंग्लो मैसूर युद्ध, तृतीय एंग्लो मैसूर युद्ध या चौथा अंग्लो मैसूर युद्ध। इसका सही आंसर है सी तीसरा अंग्लो मैसूर युद्ध। ठीक है, अगला क्वेश्चन जो है वो देखते हैं। प्रथम अंग्लो मैसूर युद्ध की सेना का नेतृत्व किसने किया था? ऑप्शन है आपका हैदर अली, बी टीपू सुल्तान, सी मीरा ज़फ़र या डी सिराजुद्दौला। इसका सही आंसर है ए हैदर अली।
ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। और ये कौन से सन में हुआ था? संधि जो हुआ था वो कौन से सन में हुआ था? सत्रह सौ बानबे में। ठीक है, और अगला क्वेश्चन देखते हैं। द्वितीय अंग्लो मैसूर युद्ध किस वर्ष हुआ था? ऑप्शन है आपका ए सत्रह सौ अस्सी, बी सत्रह सौ चौरासी, सी सत्रह सौ नब्बे या डी सत्रह सौ बानबे। इसका सही आंसर है ए सत्रह सौ अस्सी। और ये जो है युद्ध, ये हैदर अली का प्रथम अंग्लो मैसूर युद्ध था जो सत्रह सौ सड़सठ से लेके सत्रह सौ उनसत्तर तक चला था। हैदर अली है वो मैसूर के सेना नेतृत्व किया करते थे। चलिए अगला और लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। तीसरे अंग्लो मैसूर युद्ध का कारण क्या था? ए निजाम का संघर्ष, बी मराठों का संघर्ष, या सी ब्रिटिश के संघर्ष, या डी फारसीसी के संघर्ष। इसका सही आंसर है सी ब्रिटिश का संघर्ष। द्वितीय अंग्लो मैसूर युद्ध 1780 से सत्रह सौ चौरासी के बीच हुआ था। चलिए दोस्तों, आप लोग इसी प्रकार हम लोगों को स्नेह और प्यार देते रहे ताकि अच्छे से अच्छा वीडियो आपके लिए प्रोवाइड करवाते रहे। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो दोस्तों। जय हिंद।